अब परिक्षा का समय भी पास आता जा रहा है सीनियर सेकेंडरी के लिए 31 को आपकी एक्जैम है तो आप बैलेंस तरीके से दिमाग को ठंडा रखते हुए हैं आज अपने शितलास्ट में भी है तो अपने को अपने मन को तन को दिमाग को सबको शांत रखना है अब शांत चित्त होने का समय है शांत वह उसे पढ़ते रहना है विश्वास रखना है जो महनत की हमने अच्छा होगा और वह ज़्यादा परिशान होने के आवशक्त नहीं है ज़्यादा आपको परिशान होने के बजाए महनत पर ही जोड़ देना है तो लास्ट टाइम में जो थोड़ा सा तनाव होना अगर आप महनत कर रहे हो तो अभाविक है तो just go for a walk in the evening or morning एक बार आप भूमने भी जाओ walk करो 30-30-40 minute तो उससे क्या होता है जो stress release हो जाता है बहुत अच्छा walking is a very good exercise for physical as well as mental health शरीर और मन दोनों के लिए बहुत जरूरी है चलो let's start our studies so the next chapter is very nice chapter बहुत अच्छा chapter है हमारा वो है the rat trap चूहे का पिंजर तो इसमें जो राइटर है उनका नाम है Selma Lagerlof और वो क्या है Swedish writer है तो जब हम आगे कहानी को पढ़ेंगे जिस हमने पढ़ भी रखी है यह तो just review है तो Sweden की iron जो mill है iron जो odds है mines है जो लोहे की खाने स्वीडन में है उनका इसमें जिक्र है और कहानी जो वहां related होती है so again I want to remind you आपको याज दिलाना चाहता हूँ the writer is Selma Lagerlof remember it the rat trap writer is Selma Lagerlof who is a Swedish writer जो क्या है Sweden के writer है तो यह जो चीजें है अपने को अच्छे से याद रखनी है okay now देखो यह जो स्टोरी है बड़ी ही साइकलोजिकल और बड़ी humanitarian मानवतावादी मनोवग्यानी कहानी है तो इसमें जो स्टोरी है वो यह है कि there is a person one person who is very poor बहुत गरीब होता है बड़ी मुश्किल से वो अपना जीवी का उपारजन करता है कैसे करता है by selling rat traps चुए के जो पिंजड़े होते हैं उनको बनाके वो बेचा करता है तो हम we can think about those people who are living in very hard condition है हम सोच सकते हैं जो person बहुत ज्यादा कठें परिस्टितियों में रहते हैं जिनका जीवन कितना नीरस और एकाकी होता है उनकी मनोस्तिति क्या होती है उसको लिखतने दिखाने की कोशिश किये तो देखो वो जब भी घूमता था तो एक विचार उसके दिमाग में आता था कि क्या है सारा संसार एक rat trap है ठीक है यह कलिटर का थोड़ा सा असर है यह स्वीडिस राइटर है तो वहाँ बोर्क वगयरा खाते हैं इसलिए वही पिंजरे में रखते होंगे अपने यह तो रोटी रखी जाती है मतलब वही है कि हम उसको देख के हम भूल जाते हैं कि हम पिंजरे में फसने वाले हैं यह विचार उसके दिमाग में बार बार आता रहता था तो देखो क्या था एक डार्क इवनिंग थी शाम का टाइम था तो अब उस समय उसने वहाँ देखा कि बहुत ज़्यादा ठंड है तो वहाँ एक क्या था एक फेक्ट्री थी आरन ओर की फेक्ट्री थी तो अब आपको आगे का बता दिया जा स्टोरी इस देट डार्क इवनिंग में सबसे पहले उसको एक कॉटेज दिखाई थी आरन ओर वाली स्टोरी बाद में आती है तो डार्क इवनिंग में अंधेरा था उसको एक छोटी कुटिया दिखाई दी वह वहाँ पर गया और वहाँ पर क्या था देरवाजे पर्षन जो मालिक था वह बड़ा सोशल था फ्रेंडली था विकॉस ही वाज अलॉन हिमसल वह अकेला रहता था तो यह होता है ना जो आ जामबाकु रोल उसको दिया बड़ा जेनरस था ठीक है और साथ में जेनरस के साथ साथ क्या था वो वो फ्रेंडली था और अपनी बाते भी बता देता था तो उसने उसको बताया जो होस्ट था होस्ट कौन था वो ही वेक्ती था उसने उसको बताया कि उसके पास में एक ब उसको मिला था उसके दूज को बेचने से, यह जो याद करने वाली चीज है, 30 kronor, अपने को मुद्रा भी याद रखनी है, जो मुद्रा क्या है वहां की, Sweden की, उस समय की, kronor, तो remember it, so he told that person, told his horse that he was making 30 kronor per month by her bossy cow, जो उसकी गाय की क्रीम वगरा बेच के, वो इतने 30 kronor, जो है, कमाई करता है, अब उसके बाद में, उसको विश्वास नहीं हुआ, एक बड़ी, बड़ा अमौंट बता दिया, तो उसने उसको विश्वास दिलाने के लिए, उसका पाउच लटका हुआ था, वो दिखाया, और उसमें कितने पड़े हुए थे, 3, 10 kronor bills, bills बोलते हैं रुपे को, विदेशी पार्ट है ना, तो इसमें अपने रुपीर बोलते हैं, वहां bills बोलते हैं, यह थोड़ा सा language का फर्क, culture के साब से आ जाता है, देखो, 3 wrinkled, 10 kronor bills यह भी आपको याद रखना है, 3 wrinkled तुडे मुडे हुए, 10 kronor तीन थे, 10 kronor bill में थे, 30 kronor थे, अपने को याद रखना है, अपने examination में answer देते हुए काम में आ सकता है, कि कितने पैसे थे, जो वो बाद में हम देखेंगे चुराता है, अच्छा जी, अब क्या होता वो गरीब आजमी था, उसका मन लल्का गया, जो हम पढ़ रहे हैं, red trap, तो यह उसके लिए bat था, bat बोलते है, लुभानी के लिए कोशीज रखी जाया, उसको bat बोलते है, B-A-I-T, तो जो यह paddler था, या जो घुमकड रखती था, अब क्या हुआ, सुबह समय पे उठे और before the door, वो दूबरा आया, और आके क्या किया, विंडो पे गया, वहां का चुगलास ब्रेक किया, और वहां से वो पैसे, खिड़की को खोल के निकाल लिए, अब पैसे तो निकाल लिए, उसके बाद की स्टोरी है, वो बड़ी ही, अन-इमेजिनेबल है, कलपनी है, उसके बा पेड़ थे, तने थे, और पॉरिस्ट में रास्ता भी नहीं बना हुआ होता, तो वहां पर वो भटक गया, और भटकता भटकता, बार बार एक ही जगह पर आ रहा था, हना, he was in the same place again and again, So, हमें याद रखना है, 30 तो नोड, ठीक है, इस तो नोड थे और जो उसने चोरी किये थे, that is important also, अच्छा, अब देखो, after that, Okay, let's see, देखो, उसके बाद में, गूमते गूमते लास्ट में, उसको रास्ता नहीं मिल रहा था, उसको लगा, वो तो वहां उसकी डेट हो जाएगी, लेकिन उसको अचानक ठक ठक की आवास सुनाई दिया, आईरन और कहीं दिखाई दी, उसको लोगा की मिल कहीं, दिखाई दी, ठीक है, तो उसने वहां पर पहुंचा वो, और वहां पहुंचकर उसने, वहां जो आदमी काम कर रहे थे, उनसे पूछा, ठीक है, और उससे मोमन होता है, गमंड में सहमती, गमंड पूर्वक, जब उसने जो वहां वरकर काम कर रहे थे, उनसे पूछा, या मैं कि राज बिता सकता हूँ, क्योंकि अंदर आइरन ओर थी न, वहां बट्टी जल रही थी, कर्मी थी, वहां बहुत ठंड होती है, स्वीडन में, सर्दी क बचने के लिए बहुत जंगल था, तो अब वहां पर यह हुआ, कि जो उनका मालिक था, वो आया वहां पर, ठीक है, और मालिक जो आइरन मास्टर था, जो पुझी पती था, जो लोहिकी उस मिल का, मालिक था, उसमें आया, और का, और बहुत अब जा अनका, वो ध्यान से देखा, और उसने कहा, ओ, यू, निल्स अलोफ, जो जो लोग, दा मैन उसको ऐसा ब्रह मत्जा वहा कि उसका पुराना मित्र है यह, तो उसने का रहें, तो वह तुम ने यह क्या हाल बना रखा है, उसको ऐसा लगा, है और उसकी तर उसको लगा यह उसका पुराना वही मित्र है जो फौज में अकॉमडेट का काम करता था नाउ देखो इसमें क्या था उसके बाद में जब उसने उसको कहा तो वह कह सकता था कि अब उसको जिद करने लगा जो आयरन मास्टर था कि मैं आपको अपने घर पे लेके जाओंगा लेकिन वह तयार नहीं था क्योंकि उसने चोरी कर रही थी 30 क्रोन और उसकी जेब में थे उसके वह डरता था कि उनको पुलिस यह जो शेरिस होते हैं वह पकड़ लेंगे अब जो जो सेट जी थे वह भी बहुत ज्यादा डेटर माइंड थे तो उसनी जल्दी हार मानने वाले नहीं थे उन्हों नहीं यहाँ किजिए इट लुक्स आज दो कैप्टन वान स्टेल प्रेफर तो स्टे विद यू तो नाइट जो मेन कारिगर था उसने उसको कारिए नाम याद रगना कैप्टन वान स्टेल तो वो जिस कैप्टन को जानता था जिसको वो समझ रहा था उसने का यह लगता है आपके साथ ही रहेंगे आज तो तो उसने फिर उसको वहाँ छोड़ दिया उसने का यह अब जाने वाला मेरे कहने से आने वाला नहीं है क्योंकि यह शर्मिंदा फील कर रहा है अब देखो इसके बाद में क्या हुआ इसके बाद में फिर कोई आया जो आईरन मास्टर था उसकी बेट्टी आई और उसने आके कहा माई नेम इस एडला विलियमसन रिमेंबर इडिये करेक्टर्स के है और बहुत गुड़ हार्टेड है अच्छे रिदय की है दयालू है उसका नाम आपको याद रखना है एडला विलियमसन अब उसकी बेटी आई वहाँ पर और आके उसने सेट दा यंग गर्ल उसने कहा कि मेरे पापा यहां आये थे अब ऐसा होता है ना जनरली कोई लेड है मैं चलता हूँ आपके साथ में ठीक है अब इसके बाद में वो जो फर वगएरा की उलाई थी उसको पेना दिया गया जो गेकट वगएरा थी और वो एडला विलियमसन जोसकी बेटी थी उसके साथ में उनकी घर की तरफ चल पड़ा जो नौकर था उसने उसको नहलाया वैलेट जो था नौकर था से रहेगा तो थीक हो जाता है लेकिन जब कुछ समय रहेगा तो ठीक हो जाएगा कि जो नौकर था उसने उसको नहलाया वैलेट जो था नौकर था सेवक था और उसके बाल काटे शेव कराई उसको ठीक है और अब जब सुबह ब्रॉड लाइट में आया दिन में जब रॉष्णी में आया वो वहां तो बहुत अच्छा वर्ड है यह है दिस्यमूलेट बड है एक्जामिनेशन में भी यह वर्ड पूछा जाता है डिस्यमूलेट होता है कंसील करना या च्छी पाना तो जब वो अगले दिन तहियार होके आया तो वो उसको पहचान इना स्वभाविक था जाड़ी वाड़ी कार दी ती और दिन की रोशनी थी और लेकिन उसने कोई बात नहीं छुपाई अब इस सिम्यूलेट हो समद गया उसका जो वैभव था खतम होने पर आ गया है So, now, Iron Master जो था वो बहुत अनहपी था उस पर उसने का था मैं तुम्हें बकडाओंगा तो देखो उसने का I never pretended to be anything but a poor trader and I pretended back to you be allowed to stay in the forge but no harm has been done उसने का देखो मैंने ऐसा pretend मैंने तो आपको नहीं कहा था ना कि मैं हूँ वो captain हूँ तो अब ऐसा कीजिए आप मैंने आपको कोई हानी तो पहुंचाई नहीं है ना आप मुझे मेरे चीथडे रैक्स रैक्स होता है चीथडे या फटे-पुराने जो कपडे होते हैं उनको अब उसने कहा देखो अगर शेरिफ को बुलाएंगे तो आपको आपसे सब निकलवा लेंगे अब उसके बाद में जो ट्रेंप जो हमशें जो सोसता था जो उसका विचार था जो उसका इसकी रिवेलरी थी उसने मुक्का मारा और उसने यह कहा उसको कि this whole world is nothing but a big trap जो हम स्टोरी का हमारी जो theme है यह संसार क्या है कुछ भी नहीं है बलकि क्या है एक big rat trap है एक बड़ा चूहे का पिंजड़ा है और कुछ भी नहीं है और क्या होता है cheese, rites और यह जो rites and bits of pork यह जो मास वगरा है जो सूर का मास है यह जो पनीर है यह रखके हम गरीब आजमें को फसाया जाता है यह बाद उसने कही जो वो हमेशा सोचा भी करता था यह बाद उसने उसको सेट जो थे आईरिन मास्टर थे उनको कही और must remember that a big day come when you yourself may want to get a big piece of pork and then you will get caught in the trap साथ में उसने कहा आज आप मुझे गरीब को पकड़वा दोगे लेकिन याद रखना यह संसार तो चूए का पिंजड़ा है और आप भी इस तरह से कभी लालत में फस जाओगे इस पिंजड़े में अब वो आईरन मास्टर को दया आ गई और वो हसने लगा अब जैसे वो दरवाजा खोल रहा था डॉर्टर उसकी आई और उसने अपने पापा से रिक्वेस्ट की की आप इसको आज रहने दीजिए यहां पर यह बहुत गरीब आदमी है और इसने कभी कुछ ऐसा फंक्शन भी नहीं मनाया होगा तो उसने हालां की उसके फादर ने इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया लेकिन बेटी की जित के आगे वो कुछ नहीं कर पाए तो उसके बाद में उन्होंने उसको रख लिया ठीक है वहाँ पर अब अब who had interceded for him वो उसको देख रहा था जो बेटी को जिसने उस बीच बचाव किया था the stranger did not cause any trouble because he did nothing but sleep अब जब वहाँ रहा तो उसने कुछ भी नहीं किया nothing but sleeping बहुत important है वो बिचारा नेन भी पूरी नहीं कर पाता था कभी अपनी तो उसने he did nothing but sleep सिर्फ सोता था पूरे दिन ठीक है whole afternoon पूरी दो फैर सोता था फिर खाना खाता था फिर सो जाता था यह था और इसके बाद में and the man with the red trip did not answer and the next morning the okay उन्होंने का जो उसने suit पहना हुआ था बेटी ने का यह उसके पापा की तरफ से उसको दिया गया है और the man did not उसने answer नहीं दे पाया उसको बड़ा amusement था अश्चरे था उसको यह भी का कि जब भी तुम्हें Christmas अगर मनानी हो कभी मनाने का मन हो आप यहां आना चाहते हो तो you are welcome here ठीक है तुम यहां आ सकते हो यहां तक की story है इसके बाद में जो climax है जो suspense है उसका यह है अगले दिन वो लोग चर्च में जाते हैं और चर्च में जाने पर चर्च में जाने पर उनको पता चलता है कि वो अब उसके पापा को बहुत गुस्ता आया वो जल्दी आये और आके उन्होंने देखा कि वो यहां से क्या चोरी करके चला तो नहीं गया भाग तो नहीं गया वो तो एक चोर है चोर को हमने गर में रखा था और जब वहां आये तो उसने मेलियम सन के नाम पे एक पकेट छोड़ा हुआ था जो वैलेट था सेवक था उसमें कहा जिए वो तो कुछ भी नहीं लेके गया यहां से एक लिफाफा छोड़के गया अब यह बहुत अच्छा इसमें जो इसका एंड है कि इसमें वो यह ही कहता है मैं बहुत थैंक्फूल हुँ आपका और आइड नहीं चाहता था आपको आप मनी दोना पड़े इंबरेस्ट बहुत अच्छा वड़ है इसको याद रखना और यूस करना चाहिए अपने को इंबरेस्ट ठीक है तो आप उनको मैं इंबरेस्ट नहीं करना चाहता था तो बट यू गिव बैक दा मनी तो ओल्ड मैन रोड साइड जो रोड साइड पे जो बुड़ा विक्ती है उसको आप ये पैसे दे देना और उसने वो जो 30 क्रोनर है वहां विफाफे में डाल रख ये आप याद रखना है तो ये यहां कहानी समाब तो होती है तो बहुत अची भावु करने वाली बहुत पॉजिटिव स्टोरी है जिसमें एक आजमी का रिदा है परिवर्तन कैसे होता है ठीक है तो ये आपको सारी चीश करेक्टर्स याद रखने है अब देखो जो कॉस् फिरव्पायदा है तो समसार चुह का क्या यादा नहीं है तो फिकटेलर संसार चुवे शाया रखने है एक अओ प्याकिके संसार किया सम अच्शु है ही ये, चुवी लूजलेश tha था ही इक है, ये चुवेर् एक word बहुत अच्छा है, bet, हमने पहले भी काम में लिया इसको bet, b-a-i-t, bet होता है, प्रलोबन देना, तो हम प्रलोबन देते हैं लोगों को, किस के द्वारा, इसके meat के द्वारा, cheese के द्वारा, cheese balls के द्वारा, और लोगों को उल्जा देते हैं, लालच में फसा देते हैं, तो यह उसका एक विचार था, चुए का समसार क्या है, the world is a red trap, okay, now देखो, another question is, why did he show the 30 kronor to the paddler, उसने paddler को, या फेरी वाले को 30 kronor क्यों दिखाए, देखो, the old man हमने पड़ा था, अकेला था, the old man was very friendly and his guest, he did not want to conceal anything from him, he had earned 30 kronor last month, उसने पिसले महिने कितने कमाए थे, 30 30 kronor, देखो, बहुत बार यूस कर लिया, now, अगर एक्जाम में से संबंदी, तो कोई भी कोश्चन आए, do it right, 30 kronor, और यह मेन चीज़ है, उसने, he showed 30 kronor to the paddler, to make him believe that he had earned 30 kronor only last month, कि उसने सिर्फ इसले महिने ही 30 kronor कमाए थे, यह बताने के लिए, उसने उसने 30 kronor दि खाए थे, और he was a very friendly person, so 30 kronor जो है, हमें याद रखना है, okay, why was Adla happy to see the gift left by paddler, paddler ने जो gift, चोड़ी उसको Adla देखे, खुश क्यों ही थे, हमने देखा ही है, because he repented, उसको पस्तावा किया, also he did not steal anything, rather he gave her back 30 kronor, so paddler left for Adla a rat trap, a rat trap diya था and the money he had stolen, और उसको पसा diya था, जो उसने चोड़ी किया था, he had requested her to return the money to its owner, और का था, यह ओनर जो माली का उसको देदेना, Adla was happy to see the gift as, at the thought that the paddler had repented over his mistake, क्योंकि उसने repent, उसने पस्तावा किया था, why did the paddler sign himself as Captain Von Stoll, जो paddler था, उसने अपना नाम Captain Von Stoll, क्यों लिखा, Captain Von Stoll, उसने अपना नाम यह याद रखने वाला है, Captain Von Stoll, याद रखना है, Captain Von Stoll वो नाम था, जो उनको लगा, वो paddler था, ठीक है, तो यह भी काम का है, the paddler was a thief, but Adela and her father warmly received him as a Captain Von Stoll, this friendly treatment changed his mind, so he wanted to behave as a Captain, that is why he signed himself as Captain Von Stoll, ठीक है, उसने अपने आपको इसलिए sign किया Captain Von Stoll, क्योंकि उन्होंने उसके साथ बहुत अच्छा रहवार किया था, तो इसलिए वो Captain Von Stoll के रूप में ही हो जानते थे, इसलिए उसने वो किया, अच्छा साब, why, what made the paddler finally changes their, उसका रास, जो, बात में सुधार कैसे आया, the paddler was a poor man, he sold red traps, he did not earn much money by selling red traps, वो ज्यादा पैसे तो कमाता नहीं था, so at times he used to bag or steal, या तो चोरी करता था, या क्या करता था, बीक मांगता था, he was never welcomed anywhere, नहीं भी उसको welcome नहीं है, जैसा होता है, जो गरीब लोग या जो paddler होते हैं, या जो फेरी वाले होते हैं, उनको बहुत मार दुथकार दिया जाता है, nobody cared for him, so he had developed a kind of aversion to the people, लोग उसे थोड़ी घ्रिना हो गई चिसके मन में around him, जो उसके आस-पास होते थे, that is why he paid little attention to the good treatment that he received from the crofter, इसलिए उसने ध्यान नहीं दिया, वो जो किसान था चोटा, चोटा किसान जो था, उसने अच्छा treatment दिया, उस पर भी उसने इसलिए ज्यान नहीं दिया था, when he was mistaken for a captain, he took advantage of that situation, देखो यहाँ, when he was mistaken, याद रखना, mistaken for a captain, when captain one is tall, हमने भी देखा है न, तो जब उसको गलती से, captain समझ लिया गया, तब उसने इस बात का फाइदा उठाया, और उसने, इस situation से फाइदा लेते हुए, but finally, when he came in contact with the Iron Master's daughter Adla Williamson, he recalled that the world was not so bad, his meeting with Adla made him change his way, तो जो यह देखो इस बहुत अच्छे, इसका क्रक्स है, कहानी का जो सार है, वो, his meeting with Adla made him change his way, को याद कर लेना, समझ लेना, his meeting with Adla, Williamson change his way, Adla Williamson के साथ जो उसकी meeting थी, उसने उसके रास्तों को बदल दिया, जो देखो, the story also focuses on human loneliness and the need to bond with others, तो इसमें आपको याद, जो रेटरेफ seller, old crafter, old crafter भी अकेला था, अपने को जहान रखना है, जो रेटरेफ, जो हो, the thing is that, how many questions you are reading, जितने ज़्यदा प्रिशन पढ़ोगे, जितना आपको नोलेज होगा, आपकी राइटिंग में वो निखार आता है, मुझे एक बात बड़ी अजीब लगती है, बच्चे कहते हैं, पांच या साथ या दस question हम कर लें, इसकी वजाए हम सारे questions को या important questions को अच्छे से देख के, अगर अपनी भाशा में उसको लिखें, that will be very very nice and original also, ठीक है, तो देखो इसमें रेट्टर सेलर, इवाज अकेला था, ओल्ड क्रॉप्टर, वो भी अकेला था, आइरन मास्टर अलसो, because he lives with his daughter or his wife's dad, ठीक है, तो ये कहानी loneliness की भी है, कि जो लोग अकेले हैं, उनकी कहानी भी है, आपको तो महिंची जाए, तो आप कर सकते हैं उसको, ये था, what did the peddler do to keep his body and soul together, body and soul together, मतलब अपने जीवी को पारजन के लिए क्या करता था, he used to sell small red traps for his livelihood, चोटे-चोटे फिंजडे बेशता था, चुए के अपने आजीवेका के लिए, but it was not a profitable business, he used to steal small things as well as, और कभी-कभी चोटी-चोटी चीजें चोडी भी करता था, तो इसमें वो करता क्या था, दो चीजें थी, देखो, इसमें एक तो sell small red traps, और दूसरे थी, still small things, दोनों चीजें याद रखनी है, sell small red traps और still small things, आपको दोनों बाते हैं, याद रखनी है, दोनों काम वो करता था, How did Adla persuade her father to let the peddler stay in their home till Christmas, Christmas तक के लिए, Adla ने कैसे मनाय अपने पापा को, तो देखो, for this Adla assured him that no harm would be done to him, and that he would be allowed to leave whenever he liked, तो Adla ने इसको मनाया पैडलर को, कैसे, तो यह उसको उसने assure कि था कि उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचेंगे, और जब वो चाहेगा, allowed to leave whenever he liked, जब भी वो चाहेगा उसको जाने दिया जाएगा, तो इससे उसको थोड़ा assurance मेंगा, allowed to leave whenever he likes, जब भी उसको जाने का मन होगा, उसको जाने दिया जाएगा, तो इस बात से वो तयार हो गया था, Who was Adla, how did he change Paddler's behavior? Adla अपने को पता ही है, Mrs. Adla is the eldest daughter of his Iron Master, सबसे बड़ी बेटी थी, she lives with her father, अपने पापा के साथ रहती थी, as for her appearance, she is not all pretty, but inwardly she is the most beautiful lady, but Ridei से वो, she is the most beautiful, बहुत संदर थी वो, she is very modest, थी, विनम्र थी, काइंट थी, जनरस थी, she succeeded in persuading the Paddler to stay with them on Christmas Eve, Christmas की पूर्व संद्या पर रहने को तैयार किया था, Mrs. Adla had a deep insight into human psychology, she easily understands that the Paddler is very much scared, उसको मनोविज्ञान की बहुत अच्छे समझती जब उसको पता था न, वो बहुत ज़ाद डर गया है, जो Paddler था फेरी वाला था, तब उसने उसको अशोर किया था कि उस पर कोई दवाव नहीं रखा जाएगा, और जब वो चाहेगा, उसको घर से जाने दिया जाएगा, तब वो तयार हो गया था, वेन हर फादर वांटे टो एक्सपल दा पैडलर, फ्रॉम हिस हाउस, इट वाद अडला हो डिट नोट लेट इम गो, यह भी इंपोर्टेंट है, वो पहचान हो गई, उसको रेकर गनाईज हो गया, उसके पापा उसको बेजना चाते से पर पैडला ने नहीं जाने दिया, तो शीवर्द गरी गुड लेड़ी, वेरी काइंट हर्टेड लेड़ी, बहुत अच्छी महिला थी, तो यह एक लेंड़ी चैप्टर था, इसलिए आज अभी इस वीडियो में सिर्फ चैप्टर ही कर रहा हूँ है, अब नेक्स वीडियो में आपको पोईम और चैप्टर साथ में करेंगे, तो अब दिरी दिरे हम बुक्स को समापती की ओर आ रहे हैं और इसके बाद ग्रामर करेंगे, देखो, गर तो हम सब कुछ चुके हैं क्लासेज में, ऐसा नहीं है, लेकिन लास्ट टाइम का जो रिव्यू होता है, या जिसको क्रेश कोर्स बोलते हैं, वो बहुत इंपोर्टेंट होता है, इसलिए आप लोग जरूर इन वीडियो को देखना, आपकी मेमरी में सारी चीज़े रिफ्रेश हो जाएंगी, दुबारा तरुताजा हो जाएंगी, और इट विल बेरी बेनिशिशल पर यू, आपको बहुत एक्जाम में इसका फाइदा मिलेगा, ऐसा मेरा विश्वार्श है, थैंक्स पर वाचिंग,